गर्मियों के दिन थे और गर्मियों की छुटियां भी चल रही थी राहूल जोती एक शाम दोनों अपने घर के बाहर केल रहे थे तभी उनकी मम्मी और राहूल जोती जरा इधर आओ जल्दी से तभी राहूल और जोती अपने घर को चले आए जैसे ही राहूल जोती घर के अ कर देफे रहे हैं। फिर यह सुनकर तो राहुल जोती की खुशी आश्मान चुघए। चलो पै किंग शुरू कर देते हैं। ना नानी की गाउं चलते और इंजॉआय करते हैं। फिर क्या। दूसरे दिन सुभे सब लोग जल्दी नानानी के गाउं के लिए निकल राहुल जोती का नानी का घर काफी खूबसूरत और छोटा सा गाउं था जहां सब खेती बाड़ी करते थे और प्यार से रहते थे राहुल जोती जैसे ही नाना नानी के घर पहुचे तो उनके स्वागत के लिए नाना नानी तैयार खड़े थे राहुल जोती को नाना नानी खाकर राहुल जोती ने थोड़ी देर आराम किया और फिर दोनों अपने नाना नानी हाल का मज़ा लूटने के लिए तैयार हो गए ये लो तुम दोनों के लिए मैंने खास इमली का रस बनाया है इसे जल्दी से पीलो इसे गर्मी में पिया जाता है नानी की बनाई हुई इम में बाते करने लग गए और फिर नाना जी के साथ घूमने चले गए और फिर रात हो गई फिर राहुल जोती नानी जी के साथ रात के खाने के लिए फिर घूम कर घर लोट आए नानी जी मैं आपके हाथों से खाऊंगा नानी मुझे भी किलाओ ना ये सुनकर नानी जी हसन फिर क्या राहुल जोती ने नानी के हाथ से पीट भर कर खाना खाया और खाना खाने के बाद सब लोग सोने की तैयारी करने लगे और फिर राहुल जोती को गर्मी महसूस होने लगी नानी जी घर के अंदर कितनी गर्मी महसूस हो रही है पंखा भी गरम हवा फैक रहा है आप के घर में AC भी नहीं है हमें तो AC की आदत है अब तो हमें रात भर नींद नहीं आएगी यह सुनकर नाना नानी के साथ सब लोग हसने लगे यह देकर राहुल और जोती जादा कन्फ्यूज हो गए आप सब हस क्यों रहे हो हमने कुछ गलत क्या है दिया क्या ना बेटा ना तो तुम्हारे शहर में नहीं होगा नानी जीने फिर जाकर च्छत पर गद्दे बिछाए और सोने लगए नानी हम भी आपके पास सोएगे हाँ हाँ तुम दोनों मेरे पास सो जाओ आओ सो जाओ फिर क्या खुले आसमान के नीचे थोड़ी हवा में राहुल और जोती आरा नीचाग